Hello friends, welcome back to my channel easy knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जो हम किसी, इस डिज़ाइन को हम किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड, इस जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, किस तरह से हम बनाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने यहाँ पे छोटा सा बॉर्डर बनाया हुआ है। इस डिजाइन को डालने के लिए हमने चार से गुणा होने वाले फंदे लेने हैं, चार, आठ, बारह, सोलह, इस तरह से चार से गुणा होने वाले फंदे लेने हैं। मैंने यहाँ पे लिए हैं ट्वेंटी एट फंदे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा उल्टी तरफ से। ये देखिए, ये सीधी तरफ है और ये उल्टी तरफ है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे। पहले हम दो फंदे सॉरी सीधा बनाएँगे, धागा ये पहला फंदा बुन के दो फंदे सीधे बनाएँगे इस तरह से, और दो फंदे उल्टे। ये देखिए, दो फंदे सीधे बनाएँगे। ये हमारे डिजाइन की फर्स्ट रो सीधी तरफ से है। दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। इस तरह से हम इस डिजाइन की फर्स्ट रो अपनी कंप्लीट करेंगे उल्टी तरफ से फ्रेंड्स, सीधी तरफ से नहीं, उल्टी तरफ से ये पैटर्न हमारा स्टार्ट होगा। ये देखिए, दो फंदे सीधे बनाएँगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे। बहुत ही सुंदर पैटर्न है, किसी भी प्रोजेक्ट में हम इसको डाल सकते हैं और बनाने में भी बहुत सुंदर है और दिखने में उतना ही सुंदर है। ये देखिए, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। एज का फंदा है यहाँ पे, उल्टी तरफ से इसको हम उल्टा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए आ जाइए सीधी तरफ, सेकंड रो, दूसरी रो सीधी, सीधी तरफ से। ये देखिए यहाँ पे पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, जिनको हमने सीधी तरफ उल्टी तरफ से सीधा बनाया था उनको हम उल्टा बनाएँगे। देखिए धागा नीचे करेंगे, जो दो फंदे सीधे बनाए, एक फंदे को हमने सीधा बनाया। इन दो जो हमारे सीधे फंदे हैं फ्रेंड्स, इनका हमने तीन बनाने हैं, इन फंदों के तीन फंदे बनाने हैं। देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर इसको सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ करके यहाँ पे एक जाली बन जाएगी हमारी। देखिए चार चार फंदों का डिज़ाइन है, यहाँ पे हमने दो फंदों के तीन फंदे बना दिए। फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे। ये डिज़ाइन की दूसरी रो है, सीधी तरफ़ से। ये देखिए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, आगे का फंदा भी सीधा करेंगे। यहाँ पे हम एक जाली डालेंगे, दो फंदों के तीन फंदे बनेंगे यहाँ पे। फिर से दो फंदे उल्टे बनाए, एक फंदा सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ़ किया, दो फंदे सीधे ये बीच में जाली डालेंगे और देखिए दो फंदे उल्टे बनाए और दो फंदों के हम तीन बनाएँगे। एक फंदा पहले सीधा बना लिया, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और इस यहाँ पे जाली हमारी खुद बढ़ जाएगी। ये देखिए तो इसी तरह से हम अपनी सेकंड रो कंप्लीट कर लेते हैं। दो फंदों का हम तीन बनाएँगे और जो दो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। देखिए दो फंदे, एक फंदा सीधा बुन लिया, धागा अपनी तरफ़ किया और बीच में जाली डाल दी। यहाँ पे भी तीन फंदे बन गए। आगे के दो फंदे उल्टे और एज का फंदा सीधी तरफ़ से सीधा। ये देखिए, ये हमारी डिज़ाइन की दो रो कंप्लीट हो जाती है। अब तीसरी रो पे आइए, छह रो का हमारे ये पैटर्न है फ्रेंड्स। धागा एज का फंदा उतार के धागा नीचे करेंगे। जो हमारे उल्टी तरफ़ से फंदे सीधे हैं उनको सीधा ही बुनेंगे फ्रेंड्स। और देखिए यहाँ पे अब क्या करेंगे हम, जो फंदे तीन, दो के तीन बनाए हुए हैं, पहला फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा नीचे करेंगे, ये जो जाली वाला फंदा है इसको हम सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा नीचे किया, जो उल्टे फंदे थे उनको हम सीधा बुनेंगे और धागा अपनी तरफ़ करके पहला फंदा उल्टा बनाया, बीच का जो जाली वाला फंदा है इसको बनाएँगे हम सीधा, फिर से धागा ऊपर करके उल्टा बनाएँगे। तो ये हमारे पैटर्न की तीसरी रो है फ्रेंड्स। ये देखिए दो फंदे हमारे सीधे बनेंगे। एक बार फिर से देखिए, जो तीन फंदे हमारे बनाए थे यहाँ पे ये पहला फंदा उल्टा बनाएँगे, दूसरे फंदे को जाली वाले को सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ करके तीसरा फंदा उल्टा। तो इसी तरह से हम डिज़ाइन की तीसरी रो अपनी कंप्लीट कर लेते हैं। जाली वाले फंदे को हम उल्टी तरफ़ से सीधा बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए दो फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ़ करके एक फंदा उल्टा, जाली वाले फंदे को सीधा बनाएँगे, आगे वाला फंदा उल्टा, और जो उल्टे फंदे थे सीधी तरफ़ से उनको हम सीधा बनाएँगे, एच का फंदा उल्टी तरफ़ से उल्टा बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारी तीन रो कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स। अब चौथी रो में आ जाइए। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, एच का फंदा है, और धागा अपनी तरफ़ करके दो फंदे उल्टे। दो फंदे उल्टे बना के धागा नीचे क्या किया, एक फंदा सीधा। और यहाँ पे जो बीच का फंदा है धागा ऊपर करेंगे, जो जाली वाला फंदा है उसको हम उल्टा बनाएँगे। ये देखिए, फिर धागा नीचे करेंगे, दो फंद, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे बनाए। चौथी रो है ये पैटर्न की, एक फंदा सीधा, और जो बीच का जाली वाला फंदा था इसको हम उल्टा बनाएँगे। और ये देखिए आगे का फंदा फिर से धागा करके सीधा बनाएँगे। दो फंदे उल्टे, एक बार फिर से देख लीजिए फ्रेंड्स। ये पहला फंदा सीधा बनाएँगे और जो बीच का है जाली वाला फंदा इसको हम उल्टा बनाएँगे और आगे का फंदा धागा नीचे करके फिर से सीधा बनाएँगे। तो फोर्थ रो हम इसी तरह से कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे देखिए चार सिलाइयां कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स। अब पांचवी सिलाई में देखिए एच का फंदा उतार के धागा नीचे करेंगे। जैसे हमने फोर्थ रो कंप्लीट की थी सेम टू सेम हम इसको भी वैसे ही रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, जो बीच का जाली वाला फंदा है उसको सीधा बनाएँगे, आगे का फंदा उल्टा। फिर देखिए फ्रेंड्स एक बार दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, जो बीच का जाली वाला फंदा है उसको सीधा और आगे का फंदा उल्टा। दो फंदे सीधे, एक बार फिर से देख लीजिए, ये हमारी पांचवी रो है, एक फंदा उल्टा, आगे का फंदा सीधा बनाया, जाली वाला फंदा जो है, और धागा फिर से ऊपर करके एक फंदा उल्टा। तो इसी तरह से हम अपनी पांचवी रो कंप्लीट। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी पांच रो कंप्लीट हो गई है। अब सिक्स्थ रो में देखिए, छठी सिलाई में देखिए क्या करना है। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे हमने बनाने हैं उल्टा। ठीक है फ्रेंड्स, धागा नीचे करेंगे, एक दो तीन, जो तीसरा फंदा है उसको हम इस तरह से पहले बुनेंगे। जो तीसरा फंदा है उसको हम पहले बुनेंगे और ये जो हमारे दो फंदे हैं इनको इस तरह से ऐसे निकालेंगे और इस तरह से बैक लूप से देखिए दोनों को इकट्ठा बुन लेंगे। इनका हमने दो का एक करना है। यहाँ पे तीन फंदों का फिर से दो बनाने हैं। फिर से देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदों का एक, दो, तीन, जो सीधी तरफ़ से हैं, जाली वाला और दो फंदे और पहले हम ये पीछे का फंदा जो है इसको, ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से एक बार फिर से देखिए, दो फंदे उल्टे बना के पहले हम तीसरे फंदे को बुनेंगे इस तरफ़ से, ये देखिए, फिर ये जो दो फंदे हैं हमारे, इनको स्लिप करके ये देखिए ऐसे, और ये बैक लूप से दोनों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए, यहाँ पे तीन फंदों के दो हमने बनाने हैं इस तरह से, दो फंदे उल्टे, तो ये हमारी छठी सिलाई कंप्लीट हो जाती है यहाँ पे। ये देखिए इस तरह से यहाँ से इसको निकाल के इन दो फंदों को एक साथ लेके इस तरह से बैक लूप में इनको एक साथ बुनना है। ये देखिए फिर से दो फंदे उल्टे, तीसरे फंदे को हम पहले बुनेंगे फ्रेंड्स इस तरह से सीधी तरफ़ को। यहाँ पे इन दो फंदों को निकाल के सिलाई में डाल के इस तरह से बैक लूप से ऐसे बुनेंगे। ये देखिए दो फंदे फिर से उल्टे, तीसरे फंदे को हम पहले बुनेंगे, इनको पीछे आगे वाले फंदों को स्लिप करके पीछे लेंगे और ये देखिए इसको इस तरह से बनाएँगे और आगे के दो फंदे उल्टे, एज का फंदा यहाँ पे हमारा सीधा जाएगा। देखिए यहाँ पे हमारा पैटर्न भी ओवर हो जाता है, पूरा बन जाता है। मैं थोड़ा सा ऊपर करके आपको फिर से दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से, ये देखिए सिक्स रो को कंप्लीट करके बना के यही सिक्स रो हमने बार बार रिपीट करनी है। हमारा पैटर्न इतना सुंदर बन के आएगा। ये देखिए सीधी तरफ़ से है और ये उल्टी तरफ़ से है। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्रीटी बन के आया है ये पैटर्न। किसी भी कार्डिगन में हम इसको डाल सकते हैं, बच्चों के कार्डिगन में, लेडीज sweater में, किसी में भी डाल सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड्स वीडियो को वॉच करने के लिए thank you. मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो को वॉच करने के लिए thank you.